रण अब प्रचंड है, बल है बलवान है, क्रांति का संकल्प है, विकास में विश्वास है, नीतियों की राजनीति है, विचारों पर प्रहार है, वर्तमान है, इतिहास है, विपक्ष की हुंकार है, वादों पर विवाद है।
उत्तर प्रदेश में अब गाँव की राजनीति का माहौल जो है वो गर्म होने लगा है, क्योंकि पंचायत चुनाव सर पर है। सभी गाँवों में जो राजनीतिक मुद्दे हैं वो अब शोर शराबे करने लगे हैं। यही वजह है कि बड़ी राजनीतिक पार्टियाँ भी पंचायत चुनाव को लेकर के अपनी कमर कस ली है और अपने संगठनों की लगातार बैठकें कर गाँव में किस तरीके से पंचायत में उनकी घुसपैठ हो और किस तरीके से वो ग्रामीण इलाकों में अपनी पार्टी का झंडा मजबूत करे, इसके लिए लग गए हैं। नमस्कार, मैं हूँ सौरभ श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं लाइव यूपी। लाइव यूपी की टीम इस समय गाँव का दौरा कर रही है और किस तरीके से गाँव में चुनावी तैयारी चल रही है, क्या है मिशन 2021 गांव की संसद, इसको लेकर के हम इस समय स्थलीय निरीक्षण पर निकले हुए हैं। इस समय हम वाराणसी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र के आराजी लाइन ब्लॉक के कुरान कुरौना गांव में हैं। यहाँ पे हमारे साथ गांव के वर्तमान प्रधान प्रदीप कुमार पांडे जी हैं। इनसे बात करते हैं कि गांव में इस समय क्या स्थिति है, चुनाव को लेकर के कैसी तैयारियां चली। प्रदीप जी, आपका स्वागत है हमारे लाइव यूपी पे।
धन्यवाद सौरभ जी। मैं प्रदीप कुमार पांडे, ग्राम प्रधान कुरौना, विकासखंड आराजी लाइन, वाराणसी का हूँ। सबसे पहले मैं गाँव वासियों को, क्षेत्रवासियों तथा जनपद के वासियों को नौ वर्ष की मकर संक्रांति की एवं गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामना देता हूँ।
इस समय गांव में किस तरीके से चुनाव की तैयारी का माहौल है, क्या है?
इस समय जो शासन की मंशा है, शासन की मंशा के हिसाब से पंद्रह फरवरी से पंद्रह मार्च के बीच में चुनाव होने की संभावना है। उसी हिसाब से हम लोग गाँव सभा में अपनी तैयारी कर रहे हैं। गाँव में मतलब हम लोग जो 2015 में जब हुए थे, इलेक्टेड हुए थे, उसके बाद से गाँव सभा में हम लोग लगातार पाँच साल तक काम किए हैं। पाँच साल तक कामों में सबसे पहले हम शिक्षा को वरीयता दिए हैं। शिक्षा हमारे गाँव सभा में दो विद्यालय, एक प्राथमिक विद्यालय है, एक जूनियर विद्यालय है। तो प्राथमिक विद्यालय में मतलब कायाकल्प के तहत हमने बहुत काम गाँव सभा से बहुत काम कराए हैं, जो काम की आपको दिख रहे होंगे। सबसे पहले मैं आपको अपने विद्यालय में एंट्री करते ही बताऊंगा कि हमारे यहाँ का पहले जब हम 2015 में हुए थे तो कोई गेट नहीं थी। सबसे पहले हम उसके यहाँ का गेट का निर्माण कराए, मतलब बनवाए, गेट को बनवाए, गेट गेट लगवाए, गेट में ताला लगने लगा। उसके बाद जैसे ही आप एंट्री होंगे, बाएं साइड में गार्डनिंग है, बढ़िया गार्डनिंग हुआ है और राइट से बाएं और दाहिने दोनों साइड में गार्डनिंग हुआ है। पूरे विद्यालय को अच्छे से रंगाई पुताई हुआ है और विद्यालय के बाहरी और अंदरी दीवालों पे वाला पेंटिंग कराया गया है। विद्यालय के अंदर एक आता है कंपोजिट ग्रांट एसएमसी से, तो हमारे विद्यालय के हेडमास्टर साहब राजेश पाठक जी कंपोजिट ग्रांट से तथा यहाँ के अध्यापकों के सहयोग से विद्यालय के अंदर ये भी काफ़ी काम कराए हुए हैं, अंदर का बाला पेंटिंग कराए हुए हैं और विद्यालय में रंगाई पुताई के काम में भी इनका काफ़ी सहयोग रहा है। तो विद्यालय में जैसा कि आप देख रहे हैं सामने आप देखिए कि स्टेज है, तो यहाँ पर एक जर्जर भवन हुआ करता था जो काफ़ी मतलब खस्ता हाल में था, तो उसको पूरा तोड़वा के हम एक सांस्कृतिक कार्यक्रम के लिए मतलब स्टेज बनवा दिए हैं। यहाँ की ऑफिस जो है, यहाँ के ऑफिस को पूरा टाइल्स युक्त कराया गया है। यहाँ पे बच्चे पहले जो थे ज़मीन पे बैठा, टाट पे बैठते थे, उसको मैंने देखा कि मतलब सारे बच्चे टाट पर बैठे थे, तो इस तो इसको मतलब हेड मास्टर साहब हमसे एक बार बोले कि सारे बच्चे टाट पर बैठ रहे हैं, थोड़ा सा इसमें कुछ मॉडिफाई किया जाए, तो हमको इनकी बात काफ़ी अच्छी लगी और मैंने विद्यालय के सारे बच्चों को बैठने के लिए लोहे की पूरा वो लगवा बनवा दिए टेबल कुर्सी। आज के डेट में हमारे विद्यालय में कोई भी बच्चा ज़मीन पे नहीं बैठता है। विद्यालय के अंदर या आप किचन एरिया देखेंगे, किचन किचन एरिया देखेंगे पूरा टाइल्स युक्त किचन है। किचन के पीछे देखेंगे यहाँ पे यहाँ के अध्यापिकाएँ जो हैं पूरा सब्जी वगैरह की खेती करती हैं। कुल मिला जुला के 2015 से लेके 2020 में कायाकल्प के तहत गाँव सभा से कंपोजिट ग्राम से कंपोजिट ग्रांट से तथा यहाँ के अध्यापक अधिका अध्यापिकाओं के सहयोग से काफ़ी विद्यालय में काम हुआ है। इसके लिए मैं विद्यालय के अध्यापक अध्यापिकाओं का बहुत बड़ा धन्य बहुत धन्यवाद देता हूँ। और विद्यालय में आज के डेट में आप जैसे कि एक दिन हमारी मुलाकात यहाँ के ए बी एस एस साहब स्कंद गुप्ता जी हैं, उनसे मुलाकात हुई तो वो हमसे बोलने लगे कि जब 2015 के पहले हम विद्यालय में जाते थे तो विद्यालय पूरा ऊसर दिखता था, विद्यालय में कुछ था ही नहीं, और वो काफ़ी तारीफ़ कर रहे थे। और ये बी एस एस साहब राकेश सिंह जी भी विद्यालय में आए और बोले विद्यालय काफ़ी अच्छा एक्सीलेंट है, और उनसे हम बी एस एस साहब से और ए बी एस एस साहब से और गाँव के अपने गाँव के लोगों से भी ये बोले हुए हैं कि 2022 तक इस विद्यालय को जनपद में काफ़ी ऊँचे स्थान पर ले जाएंगे कि भाई जो भी लोग यहाँ पे आएंगे वो लोग तारीफ़ करेंगे कि कुरौना के विद्यालय नंबर एक पर चल रहा है। ये तो हमारे विद्यालय का है, ये तो हमारे विद्यालय की बात है।
मतलब ये लग रहा है कि जितना आप काम करा या जो आपकी सोच है विद्यालय को लेकर, ये दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया का जो चैलेंज था यूपी सरकार को स्कूलों को लेकर के, वो आप पूरा करने में पूरा जो कुछ
तो तो मनीष सिसोदिया जी से बोल रहे हैं कि एक बार बनारस में आए भाई, हम उनका स्वागत कर रहे हैं। बनारस में आए, कोरोना विद्यालय पे आए, कोरोना विद्यालय देखे, अगर कोरोना विद्यालय में अगर उनके दिल्ली से किसी मामले में अगर हमारे विद्यालय कम होगा तो बताएं आके, एक बार हम उनका स्वागत करना चाहते हैं, हमारे विद्यालय में आए देखें।
मतलब मतलब आप एक तरीके से यूपी सरकार के तरफ से चैलेंज कर रहे हैं मनीष सिसोदिया को।
जी जी मैं जी जी मैं यूपी सरकार की तरफ से मनीष सिसोदिया जी को चैलेंज कर रहा हूँ कि हमारे विद्यालय पे आए, उनका स्वागत है, हमारे विद्यालय पे आए, लंच करें और पूरे विद्यालय का देखे, व्यवस्था देखे और उसके बाद बताए कि दिल्ली और यहाँ पे क्या अंतर है। क्योंकि यूपी में और ख़ासकर गांव सभा में थोड़ा सा संसाधन का अभी अभाव है, जिसके कारण मतलब विद्यालय में विकास हम लोग बहुत मेहनत से कर रहे हैं, लेकिन दिल्ली सरकार के पास तो काफ़ी राजस्व, उसके हिसाब से तो वो कुछ भी नहीं कर पाए हैं। तो भाई मनीष सिसोदिया जी एक बार आए, देखें।
हमारे यहाँ।
लेकिन ये आपने अपने पर्सनल लेवल पे इतनी मेहनत की है विद्यालय को आगे बढ़ाने के लिए, लेकिन क्या लगता है कि और प्रधानों को इस तरीके से मेहनत करना चाहिए? क्योंकि कई इसी ज़िले के कई ऐसे गाँव के हम लोगों ने विद्यालय को, प्राथमिक विद्यालयों की तस्वीरें देखी, बहुत बदहाली है। कई तरह के कि वहाँ पे घोटाले के भी मामले सामने आए, मिड डे मील में भी घोटाला देखने को मिला है। तो क्या लगता है कि इसमें हीला हवाली प्रधानों की तरफ से भी होती होगी?
देखिए, अगर कोई भी अगर शिक्षा तो एक मंदिर होता है, जो जहाँ पे विद्यालय चलता है वो तो मंदिर का रूप होता है। और यहाँ पे तो अधिक से अधिक लोगों को काम करना चाहिए। यहाँ के चूँकि यहाँ पे बच्चे जो पढ़ते हैं यही देश के भविष्य होते हैं, तो उनका किसी हिसाब से हक हिस्सा मारना या उनके लिए अन्याय करना ये ठीक नहीं है। अगर एमडीएम में कोई गड़बड़ी कर रहे हैं तो गलत है। और हम अपने सारे जनपद के प्रधान भाइयों से अनुरोध करेंगे कि विद्यालय में खूब अच्छे से काम कराएँ, ताकि हम लोग कहीं अगर बाहर जाएँ, मतलब दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाएँ या यूपी के बाहर जाएँ, तो ये चैलेंज के साथ बोल सके कि मोदी जी के संसदीय क्षेत्र में काफ़ी काम हुआ है।
तो ये रहा प्रदीप जी विद्यालयों की बात। अगर बात की जाए तो गांव और शहर की राजनीति में काफ़ी अंतर देखने को मिलता है। तो गांव का जो मतदाता होता है वो अपना प्रधान चुनने के लिए किस आधार पर प्रधान चुनता है? या तो विकास के मामले में, या प्रधान की शिक्षा के मामले में, या जातिगत तरीके से मतलब मतदाता अपना फैसला करता है।
देखिए, तीन यहाँ पे गाँव सभा के चुनाव में तीनों चीज़ काउंट करती है। जातिगत व्यवस्था भी होता है, शिक्षा की भी व्यवस्था होता है, विकास का भी होता है। लेकिन हमारे हिसाब से तो किसी ग्राम प्रधान को चुनना चाहिए, सिर्फ विकास के मुद्दे पर चुनना चाहिए। अगर पढ़े लिखे हैं, शिक्षित हैं और विकास के मुद्दे पर काम करने की बात कर रहे हैं तो उनको चुनना चाहिए।
आपकी सोच देख के समझ में आ रहा है कि आप युवाओं को लेकर के, स्कूली बच्चों को लेकर के कितना सोचते हैं। तो क्या लगता है कि आपके जैसे और प्रधान होने चाहिए? क्योंकि और प्रधानी के लिए शिक्षा का स्तर एक लेवल फिक्स कर देना चाहिए, क्योंकि जो लोग अगर पढ़े लिखे नहीं हैं वो प्रधान बनते हैं तो वो आगे सोच ही नहीं सकते, तो वो बच्चों को लेकर क्या भविष्य उनके बारे में सोच पाएंगे। तो मतलब प्रधानी प्रधान पद पे आने के लिए शिक्षा कितना ज़रूरी है?
जी, लोकतंत्र में तो शिक्षा का बहुत ज़रूरत है। जैसे किसी भी पद पे आने, किसी किसी भी ग्राम प्रधान हो या प्रधान प्रधानमंत्री तक हो, शिक्षित तो सबको होना चाहिए। लेकिन ये व्यवस्था सिर्फ ग्राम प्रधानों पे लागू हो रहा है तो ये तो भाई सरकार की अपनी मंशा है। लेकिन फिर भी हमारे हिसाब से तो ग्राम प्रधान को ग्रेजुएट होना ही चाहिए, शिक्षित होना ही चाहिए। जब वो शिक्षित रहेंगे, ग्रेजुएट रहेंगे, तभी बच्चों की समस्याओं को सुन सकते हैं, बच्चों को प्रोत्साहित करेंगे कि भाई आप लोग पढ़िए, आगे बढ़िए। तो ये तो ग्रेजुएशन होना चाहिए।
आपको क्या लगता है सरकारी योजनाओं का ग्राम सभा को कितना लाभ मिल पा रहा है, कितना आप लोग उसको लागू करा पा रहे हैं? मतलब गांव की जनता को सरकारी योजनाओं का लाभ किस तरीके से दिलवा पा रहे हैं?
देखिए, गांव सभा जो गवर्नमेंट का जो शासन के मंशा के हिसाब से जो भी पैसा अब चल रहा है, पहले मतलब जो भी चौदहवां वित्त का पैसा है, अब आगे वो पंद्रहवां वित्त में कन्वर्ट हो जाएगा। राज्य वित्त का पैसा है अब डायरेक्ट ग्राम सभा के खाते में आता है और लगभग सारे ग्राम प्रधान उसका सदुपयोग कर रहे हैं और गाँव की जनता का लाभ पहुँचा रहे हैं। अगर जो लोग कुछ अगर उसमें हीला हवाली कर रहे हैं तो गलत कर रहे हैं, उनसे हमारी अपील है कि ऐसा ना करें।
मतलब अब ये है कि ये सरकार की तरफ से अगर एक रुपया चल रहा है किसी योजना के लिए, किसी किसान के लिए, तो वो डायरेक्ट पहुँच रहा है,
जी जी, वो हंड्रेड परसेंट टोटल पहुँच रहा है, करप्शन खत्म हुआ है।
करप्शन खत्म हुआ है। तो अभी आपने अपने गांव में स्कूल, ये स्कूल के अलावा और किस किस तरीके से विकास कार्यों पर जोर दिया है, क्या आपकी नीति है?
अपने आपने चूँकि ये विद्यालय जो है गांव सभा का एक पार्ट है, इसको एक शिक्षा का क्षेत्र है, इसलिए इसको हम सर्वोच्च स्थान पर रखे हैं।
और
लेकिन गांव सभा में चौतरफा हम विकास किए हुए हैं। पाँच साल के अंदर अपने गांव सभा में अप्रोक्सली लगभग पैंतालीस आवास बनवाए हैं, जिसमें लोहिया आवास, प्रधानमंत्री आवास और इंदिरा आवास मिला के पैंतालीस आवास है। लगभग पचास हैंडपम्प रिबोर कराए हुए हैं और गाँव के अंदर लगभग पंद्रह ठो इंटरलॉकिंग एरिया कराए हुए हैं, सीवर नाला कराए हुए हैं और इसी मनरेगा के तहत काफ़ी कच्ची रोडें जो हैं उनको मतलब मिट्टी का काम कराए हुए हैं। गांव सभा में चौतरफा किसी भी आप जाएंगे किसी भी बस्ती, चाहे ये मतलब यहाँ से जैसे हम जहाँ पे खड़े हैं यहाँ से आप राइट में जाएंगे तो सनपुरवा एरिया एक नया एरिया है, पर पूरब में जाएंगे तो यादव बस्ती है, पश्चिम में जाएंगे तो ब्राह्मण बस्ती है, और ब्राह्मण बस्ती है या अन्य बिरादरियाँ हैं, हरिजन बस्ती अन्य बिरादरियाँ हैं। तो इसमें लेफ्ट
अब अब फिर से आप प्रत्याशी रहेंगे इस बार चुनाव, फिर आप लड़ेंगे प्रधानी का चुनाव, तो अब आपकी अगली रणनीति क्या होगी? स्कूलों पे आपने काम कर लिया, अब आगे की आप पाँच साल के लिए आपके दिमाग में क्या रणनीति बना के आप रखें, किस तरीके से विकास करना है गांव का? और
हम पिछले बार 2015 में चुनाव जो लड़े थे विकास के मुद्दे पे लड़े थे और आज भी चुनाव हम लड़ रहे हैं विकास के मुद्दे पे ही चुनाव लड़ रहे हैं। तो लगभग काम तो हम ये नहीं कर सकते कि गांव सभा में हंड्रेड परसेंट हम काम कर दिए हैं, फिर भी जितना हमारी सोच थी उसमें से नाइन्टी परसेंट काम गांव सभा में कर चुके हैं। भाई कुछ कामों को बचा है, विकास के मुद्दे पर कुछ काम बचा है, उसको आगे करेंगे।
लॉकडाउन के दौरान बहुत गांव के जो लोग थे दूर दराज बड़े महानगरों में जाके काम करते थे, वो लौटे हैं, तो अब उनके लिए आपकी क्या सोच है, किस तरीके से उनको किसी प्रकार के रोजगार से जोड़ने के लिए कुछ आपने सोचा है?
जो बाहर लॉकडाउन के दौरान जो बाहर से यहाँ पर दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, चेन्नई, काफ़ी बड़े शहरों से यहाँ पे गांव के जो थे मजदूरी वहाँ पे करते थे, यहाँ पे आए हुए हैं। उनको हमारे मतलब देश के प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा, प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी द्वारा तो गांव सभा से जो भी हुआ है, हम लोग व्यक्तिगत तौर से भी, गांव सभा के अलावा व्यक्तिगत तौर से भी जो हो सका है उन लोगों का मतलब राशन में हर जगह मदद की है और उनको मतलब रोज़गार देने के लिए मनरेगा के तहत काम हम लोग करवाए हैं, बहुत काम करवाए, मनरेगा के तहत काम दिए हैं, उन लोगों को पूरा रोज़गार दिए हैं।
जनता से क्या अपील करना चाहेंगे कि किस तरीके?
मैं प्रमोद केसरी इस संकुल का भूतपूर्व संकुल प्रभारी और वर्तमान में मैं शिक्षक संकुल के पद पर कार्य कर रहा हूँ। मैंने अपने ए बी एस ए और बी एस ए के प्रेरणा स्वरूप प्रधान जी से मदद मांगी थी कि हमारे विद्यालय को सहयोग दिया जाए। बहुत सारी कमियां हमारे विद्यालय में थीं और प्रधान जी ने हमें काफ़ी सहयोग किया और हमारे विद्यालय में बहुत ही सुधार किया है उन्होंने। पेंटिंग मुख्य गेट, चारों तरफ चित्रकारी, बाला पेंटिंग और फर्नीचर तथा छत रिपेयरिंग, बहुत सारे काम जो कि अधूरे पड़े हुए थे, उनको हम अपने प्रधान जी की मदद से मैंने पूरा किया है जो है।
जी, अपना परिचय।
मेरा नाम डॉक्टर राजेश पाठक है और प्राथमिक विद्यालय कोरोना राजीव लाइन के इस विद्यालय में मैं प्रधानाध्यापक के पद पर कार्यरत हूँ।
आपके स्कूल में कितना काम हुआ है, कितना कायाकल्प आप लोगों ने अपने विद्यालय में किया है बच्चों के लिए, और प्रधान ग्राम सभा का कितना सहयोग मिला उस काम में?
कायाकल्प जो योजना हमारी सरकार द्वारा चलाई गई, इसमें गाँव सभा द्वारा हमारे ग्राम प्रधान श्री प्रदीप कुमार पांडे जी द्वारा हमारे विद्यालय में काफ़ी कार्य कराए गए और मैं बहुत आभारी हूँ उनका कि सबसे बड़ी समस्या जो हमारे विद्यालय में थी वह सुरक्षा की थी। मैं 2011 से आया हूँ यहाँ पे और सुरक्षा की वजह से काफ़ी नुकसान होता था, काफ़ी हम लोग जो भी कार्य करते थे वह सुरक्षित नहीं बचता था, नुकसान कर दिया जाता था। लेकिन अब हमारा विद्यालय सुरक्षित है, यहाँ पे तोड़-फोड़ या इस तरह की घटनाएँ नहीं होती हैं। हम लोग सुविधाओं को जितना हो सकता है कंपोजिट ग्रांट से या अपने स्वयं के योगदान से जितना संभव हो चुका है, हो सका है हम लोगों ने किया है और विद्यालय को सुंदर बनाने का प्रयास किया है। शासन की मंशा के अनुरूप हमारे अधिकारियों का भी इसमें बहुत प्रेरणा रहा है, सहयोग रहा है और हम उनकी अपेक्षाओं पर खरा उतरने का प्रयास किए हैं और विद्यालय को सुंदर बनाने का, यहाँ के वातावरण को बच्चों के लिए आकर्षक बनाने का प्रयास किया गया है। हमारे ग्राम प्रधान जी द्वारा काफ़ी सहयोग किया गया, काफ़ी यहाँ पे कार्य कराए गए। हमारे बच्चों के लिए बैठने की व्यवस्था नहीं थी। अब हमारे बच्चे कोई भी स्कूल खुलने के बाद कोई भी बच्चा ज़मीन पर नहीं बैठेगा, टाट पर नहीं बैठेगा, सबके लिए बैठने की व्यवस्था है। हमने कंपोजिट ग्रांट से यहाँ पे पानी की रनिंग वाटर की सुविधा हर जगह कर दी है और विद्यालय को आकर्षक बनाने में जितना हो सका है हम लोगों से और आगे भी करते रहेंगे और पूरा योगदान हम लोग का रहेगा कि बच्चों के भविष्य के लिए इस विद्यालय रूपी मंदिर को सजाया और संवारा जाए।